नमस्कार दोस्तों, मैं Dhanajay Jha. मैं आज दारू के बारे में बता रहा हूँ। हमारे जो नीतीश सरकार जो है कह रहे हैं कि हमेशा ऐलान करते हैं कि दारू बंद कर दिया, दारू बंद हो गया, दारू बंद हो। हर गली, हर जगह, हर चौराहा पे दारू मिलता है, हर क्षेत्र में दारू मिलता है। और हमारे जो प्रशासन लोग हैं उनको भी पता है कि दारू मिलता है। और देख रहे हैं कितना छपरा में लोग मर रहा है। छपरा में क्या, हर गांव में लोग मरता है दारू की वजह से। मगर हमारे नीतीश सरकार से वो दारू संभल नहीं रहे। ऐसा क्यों आप डिसीजन ले रहे हैं? जब आपसे नहीं संभल रहा है बिहार, तो कुर्सी क्यों आप लेने के लिए तारुत है? आपसे जब दारू का जब डिसीजन नहीं संभला जा रहा है, लाखों लोग मर रहे हैं हमारे बिहार में दारू के वजह से, सिर्फ दारू के वजह से, तो क्यों हमारे बिहार को आप ऐसे बना रहे हैं? और आइए थोड़ा सा लड्डू जी से बात करते हैं। लड्डू जी बताइए कि दारू आप हमारे बिहार में जो बंद है, सब कह रहे हैं कि बैंड लगा है, फिर भी चालू है, क्यों चालू है? चालू है क्या? दारू से लोग मरता है? इनसे पूछा जाए
हाँ, दारू से भी मरता है लोग। और ये दारू जो है, जो देसी दारू जो बनाता है गांव घर में, इससे ज़्यादा लोग मरता है। और इसमें तो पुलिस थाना से लेके चौकीदार सब इन्वॉल्व होता है। चौकीदार सबका ड्यूटी होता है गांव में, ये सबको सब पता होता है। हमको तो लग रहा है ये लोग का हफ्ता पहुंचता होगा, हर मोहल्ले में दारू बिकता है। और होम डिलीवरी होता है, पहुंचा देता है लोग, और दोनों बिकता है।
तो इस पर हमारे बिहार सरकार जो है बंद किए हुए हैं दारू, इस पर अब कंट्रोल के लिए क्या उपाय करना चाहिए आपको बताइए।
इसमें प्रशासन को जो है, जैसे थाना इंचार्ज होता है तो थाना इंचार्ज को जो है सो आगे से कार्रवाई करता है। नेता लोग जैसे Nitishkumar है या जो भी अधिकारी है उनको अलर्ट करता है। और वो थाना इंचार्ज जो है सो चौकीदार को करते, लेकिन थाना इंचार्ज को भी पैसा जाता होगा, जो बिकता होगा तो इन चौकीदार सबको भी मिलता होगा, सब मिली भगत से चल रहा है।
तो मिली भगत से चल रहा है, ऐसे ऐसे चलेगा तो फिर हमारे बिहार को तो ऐसे लोग मरेगा। तो इसके लिए कुछ रोक के लिए या हमारे नीतीश सरकार किस आधार से चले जिससे ये दारू बिल्कुल बंद हो जाए या जिससे लोग ना मरे?
अब इससे तो अब सही तो रहता कि साला खोल ही देता, सही रहता कि दारू पीने वाला पीता मरता तो नहीं, कम मरता। लेकिन Nitishkumar अपना बंद किए हैं तो
नहीं नहीं, मेरा सवाल ये है कि आप अगर खोल देते तो भी मरेगा, नहीं खोलेंगे फिर भी मरेगा, कैसे कैसे?
तब तो कम मरता ना। ये जब ये दारू जो बनाने वाला जो दारू होता है उससे ज़्यादा मरता है, इंग्लिश वाले से कम ना मरता है।
अच्छा, तो मतलब खोलने के बाद तो बनाने वाला भी चालू रहेगा।
चालू रहेगा तो उस पर तो कार्रवाई होता है ना, वो तो अनऑथराइज रहता है, ये तो ऑथराइज रहता है।
अच्छा, तो आप देख सकते हैं कि दारू के वजह से कितने जाने जाता है। आप सीतामढ़ी में लगभग एक महीना में कितने जाने जा चुका है दारू के वजह से?
सीतामढ़ी में तो
देखिए, इनको सीतामढ़ी के बाद जानकारी नहीं क्योंकि ये गांव के लोग हैं।
सीतामढ़ी में नहीं जानकारी है डिस्ट्रिक्ट का, लेकिन गांव का तो पता है कि गांव में हर जगह बिकता है और सब लोग कोई कार्रवाई करने के लिए तैयार नहीं है। मुखिया को कहते हैं, सरपंच को कहते हैं, सब पता है, सब बिक रहा है, चौकीदार को भी पता है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं होता। पकड़ियो लेता है तो छोड़ देता है। हम तो नहीं देखे हैं बंद करते हुए किसी को।
देखिए, मैं तो ऐसे देख रहा हूँ थाने में जो जेल में पता चल रहा है कि 90% लोग जेल में दारू के वजह से बंद हैं। हमारे प्रशासन लोग तो कार्रवाई कर ही रहे हैं, ये सही बात है।
हाँ, कार्रवाई कर रहा है, लेकिन पकड़ाया एक आध को तब। वैसे तो हर जगह बिकता है, ये दोनों बिकता है, बनौआ वाला भी बिकता है, ऐसे इंग्लिश वाला भी बिकता है। हर जगह, हर मोहल्ले, हर चौराहे पे बिकता है, हर गली में बिक रहा है।
तो 75% जो दारू के केस में बंद है लोग, तो क्या उससे हमको तो लग रहा है कि हमारे प्रशासन लोग काम कर रहे हैं।
काम करता है, जब वो काम क्या कर रहा है, काम में करता तो सही से पूरा बंद नहीं होता, घूस खाता है ये लोग, पुलिस वाला सब, तब ना बंद नहीं हो रहा है सही से।
देखिए
तो थाना इंचार्ज को नहीं पता होगा, चौकीदार को नहीं पता होगा, गांव में क्या है कि ड्यूटी होता है उन लोग का।
मेन बात ये है कि मैं आपको बता रहा हूँ कि जो दारू बनाने वाले जो लोग हैं, 1% लोग पुलिस से नहीं डरता है।
सबका पैसा जाता है, हफ्ता जाता है।
अब किसी कारणवश 1% लोग हमारे प्रशासन से नहीं डरता है। यही कारण है कि दारू हमें बनाते हैं लोग और जहरीली पदार्थ डालकर या जो पता नहीं क्या क्या डालकर और लोग पीते हैं और मरते हैं। इसलिए हम आप नीतीश सरकार से अनुरोध करते हैं, मैं अपने प्रशासन से अनुरोध करता हूं कि आप दारू पे थोड़ा वंचित रखें और प्रशासन से मैं अनुरोध करता हूं कि थोड़ा सा कड़ाई करें, क्योंकि आप हमारे बिहार के रक्षक हैं।
अब हमारे
रक्षक से अगर लोग नहीं डरें तो काहे की रक्षा। इसीलिए ये वो अन्याय कर रहे हैं, दारू बेचकर थोड़ा सा लोगों में बहुत ही परेशानी बढ़ा रहे हैं। और आप लोग से अनुरोध है कि थोड़ा ज़्यादा ही मेहनत कीजिए। मेहनत करते हैं, हम लोग को पता है कि आप लोग पकड़ के जेल में रखते हैं, 75% लोग दारू वाले हैं, और ऐसा कार्रवाई कीजिए, ऐसा नियम लगाइए जिससे दारू वाले डर जाए, दारू बनाने वाले भी डर जाए। ऐसा कोई नया नियम कार्रवाई कीजिए जिससे लोगों को भय हो जो दारू न बनावे। क्या सही बात है?
हाँ, बिल्कुल सही बात है। दारू बनावे नहीं और जो पीने वाले हैं उस पर भी कार्रवाई, दोनों पे तो होता है, लेकिन कुछ सजा करके उनको छोड़ दिया जाता है, फिर से वो लोग कार्रवाई करता है। अपने गांव में ही देखिए, हमारे सीतामढ़ी जिला में मानिक चौक गांव है हमारा, इसमें जो है सो नुनिया टोला में बिक रहा था, तो क्या वो बंद कर दिया बेचना? बाजार पे बिक रहा है, सब्जी चौक पे बिकता है, मठ पर बिकता है, हर जगह दारू मिलता है, कमल टोला बिकता है, हर जगह मिलता है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं। 5 गो 6 गो चौकीदार है, क्या कर रहा है? थाना को नहीं पता है बिकता है, सब पता है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं होता है हमारे इधर तो।
ठीक है, तो और पीने वाले से भी अनुरोध है कि आप दारू मत पीजिए, पैसे बचाने की कोशिश कीजिए। सरकार जो दारू जो बंद किए हैं आप ही लोगों के फ़ायदा के लिए कि आपके भविष्य सुधरे, बच्चे सुधरे। दारू के पैसे जो इन्वेस्ट करते हैं, आप दूध पीजिए, बहुत तरह के वो हो सकता है, दारू से बहुत खतरा हो सकता है। आप लोग से अनुरोध है कि दारू मत पीजिए। अगर ये वीडियो अगर आप लोग अच्छा लगे तो हमारे वीडियो के शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हम कोशिश करेंगे हमारे बिहार में कुछ जो लोग हैं जो दारू पीकर मरते हैं, कम से कम मरे तो नहीं। इस वीडियो के माध्यम से कुछ भी तो सीख मिले लोगों को। जय हिंद, जय भारत।